Banyan Tree. Part 1. Though the house and ground belonged to my grandparents, the magnificent old banyan tree was mine, chiefly because grandfather at 65 could not longer climb it. देखो, जो एक घर के बारे में इसमें बात कर रहा है एक पोएट, वो बोलता है कि वो घर तो मेरे ग्रैंडफादर का था, ठीक है, लेकिन वहाँ पे जो Banyan Tree था, एक Banyan Tree, Banyan Tree क्या होता है, बरगद का पेड़, वो मेरा था। Chiefly because grandfather at sixty five could not longer climb it, क्योंकि जो मेरे ग्रैंडफादर थे वो सिक्सटी फाइव ईयर ओल्ड के थे, ठीक है, सिक्सटी फाइव ईयर्स के थे, तो वो तो उस Banyan Tree पे नहीं लटक सकते थे क्योंकि वो बूढ़े थे, इसीलिए वो जो Banyan Tree था वो मेरा था, क्योंकि मैं उस पर आसानी से लटक सकता था। Its spreading branches which hung to the ground and took root again, forming a number of twisted passages, give me endless pleasure. वो जो Banyan Tree था उसमें बहुत सारी ब्रांचेस निकली हुई थी, ठीक है, बहुत सारी उसमें ब्रांचेस निकली हुई थी जो ग्राउंड में अटैच होके उसकी रूट्स दोबारा से बहुत सारे ट्विस्ट से उसमें बना रही थी। Among them were squirrels and snail and butterflies. The tree was older than the house, older than grandfather, as old as Dehradun itself. वो बोलता है कि उस Banyan Tree के पास जो है बहुत सारे छोटे छोटे से जानवर भी रहते थे, लाइक स्क्वेल, स्नेल वगैरह। एंड वो जो Banyan Tree था वो बहुत ज़्यादा पुराना था, जितना पुराना कि वो घर था, जितना पुराना मतलब मेरे ग्रैंडफादर से भी पुराना था, यहाँ तक कि जितना पुराना देहरादून खुद है उतना पुराना वो Banyan Tree था, बहुत पुराना Banyan Tree था। I could hide myself in its branches behind thick green leaves and spy on the world below. मैं उस Banyan Tree की जो ब्रांचेस थी उनके पीछे अपने आप को छुपा लेता था, ठीक है, मतलब वो जो उसकी एवरग्रीन लीव्स थी, ग्रीन कलर की जो Banyan Tree की लीव्स थी, उसमें ऐसा लगता था जैसे कि पूरा वर्ल्ड छुप सकता है। My first friend was a small grey squirrel, arching his back and sniffing into the air. He seemed at first to resent my invasion of his privacy. मेरी जो वहाँ पे सबसे पहली फ्रेंड बनी उस Banyan Tree में, वो कौन सी बनी थी? एक ग्रे कलर की स्क्वेल। स्क्वेल क्या होती है? गिलहरी।
But when he found that I did not arm myself with catapult or air gun, he became friendly, and when I started bringing him pieces of cake and biscuits, he grew quite bold and was soon taking morsels from hand. मैं उसके लिए, वो मेरी बहुत क्लोज़ फ्रेंड बन गई थी, ठीक है। उसके, मतलब कि उसके मन से मेरे लिए जो भी डर था इंसानों को लेकर, अगर गिलहरी के मन में कोई डर होता है तो मेरे को लेकर उसके मन में कोई डर नहीं था। मैं उसके लिए बिस्किट्स लेके जाता था, केक के पीसेस लेके जाता था, जिससे कि वो मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त बन गई थी और उसे मुझसे डर भी नहीं लगता था। Before long he was delving into my pockets and helping himself to whatever he could find. कई बार क्या होता था, वो मेरी पॉकेट में हाथ डालती थी अपना और देखती थी कि कहीं उसमें कुछ खाने की चीज़ तो नहीं है, और उसमें से चीज़ों को वो निकाल लेती थी। He was a very young squirrel and his friend and relative probably thought him foolish and headstrong for trusting a human. वो एक बहुत ही ज़्यादा यंग स्क्वेल थी, बहुत छोटी स्क्वेल थी। उसके जो रिलेटिव्स थे और उसके जो फ्रेंड्स थे, स्क्वेल के फ्रेंड्स और रिलेटिव, वो उसको फुलिश समझते थे, समझते थे कि वो एक बेवकूफ़ है जो एक ह्यूमन के ऊपर यानी कि एक इंसान के ऊपर विश्वास कर रही है। In the spring, when the Banyan tree was full of small red figs, birds of all kinds would flock into its branches. The red-bottomed bulbul, cheerful and greedy parrots, myna and crow squabbling with one another. During the fig season, the banyan tree was the noisiest place in the garden. जब स्प्रिंग के टाइम पे Banyan Tree में छोटे-छोटे से रेड कलर के फ्लावर टाइप के आ जाते थे फिग्स, छोटा फ्रूट जैसा लगता है Banyan Tree के ऊपर, ठीक है, Banyan Tree का फ्रूट होता है वो फिग जैसा दिखता है, जैसा फिग दिखता है वैसा ही वो दिखता है। जब स्प्रिंग के सीज़न पे उस Banyan Tree के ऊपर वो फिग्स लगने शुरू हो जाते थे तो Banyan Tree की जो ब्रांचेस थे उसके ऊपर बहुत सारे बर्ड्स आके घूमते रहते थे। बहुत से birds like, uh, greedy parrots, myna, bulbul, red bottom bulbul etcetera, crows. During fig season the banyan tree was the noisiest place in the garden. जब फिग सीजन होता था तो जो Banyan Tree था वो सबसे ज़्यादा शोर शराबे वाला गार्डन उस टाइम बन जाता था। Halfway up the tree I had built a crude platform where I would st- spend the afternoon when it was not too hot. Banyan Tree के आधे पोर्शन पे मैंने एक प्लेटफॉर्म बनाया था खुद के लिए, जहाँ पे कि मैं, अ, क्या कर सकता था, दिन का टाइम, आफ्टरनून का टाइम जो है वो स्पेंड कर सकता था, ताकि बहुत ज़्यादा गर्मी मुझे ना लगे। क्योंकि वो जो बच्चा था, वो जो राइटर था, वो क्या करता था, आधे से ज़्यादा टाइम अपना उस Banyan Tree के साथ में स्पेंड करता था वहाँ पे खेलते हुए।
I could read there, propping myself up against the tree with a cushion from the living room. Treasure Island, Huckleberry Finn and The Story of Doctor Beetle were some of the books that made up my Banyan Tree library. उस Banyan Tree के ऊपर मैंने एक छोटी सी लाइब्रेरी बनाई थी और उसमें बहुत सारी बुक्स मैंने रखी थी जो मुझे पसंद थी। When I did not feel like reading, I could look down through the leaves and the world below. And one on one particular afternoon, I heard a grandstand view of that classes of the Indian world, a fight between a mongoose and a cobra. लेकिन जब मेरा बुक्स को रीड करने का मन नहीं करता था तो मैं उस जो प्लेटफॉर्म मैंने बनाया था जिसके ऊपर मैं दिन के टाइम में रहता था, उससे मैं नीचे को लीव्स की तरफ को देखता था और नीचे के वर्ल्ड के बारे में सोचता था। और कई बारी मैं इंडियन वाइल्ड्स के बारे में पढ़ता था जिसमें मॉन्गूज और कोबरा की फाइटिंग के बारे में लिखा होता था। नेक्स्ट पार्ट टू उसको नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे।